नमस्कार तेज हर्याना से गुर्विंदर पन्नू और जैसे ही बीजेपी ने पहली हिलिस्ट में हर्याना की लगभग सभी सीटों का एलान कर दिया है जहां पर मंडी डवाली में टिकटों को लेकर जो टिकटार्थ्यों की फैरियस थी बहुत लंबी थी जहां पर हर नेता आपने आपको रेश में रख रहा था कोई एक नमबर पे कोई दो नमबर पे तो कोई इनता कह रहा था है कि उसका टिकट बिल्कुल पक्का है मगर अब टिक्टों का अगर बात करें तो किसी नेता को टिक्ट मिला है तो किसी का टिक्ट का पत्ता कट गया है यानि अब पत्ता साफ हुआ है वो स्तीती भी अब कलीर होगी है कि अब टिक्ट का दाविदार कोन है डवाली से अधित्या चोटाला को BJP ने अपना परत्याशी है वो गोशित किया है इस वक्त बाचीत के लिए मेरे साथ BJP के निता है भाई रकेश रमा मेरे साथ है जिनका एक टेग लाइन है जिनकी भावी MLA मैं उनी से आज चर्चा करूँ और उनके दिल की बात करूँगा क्योंकि मेरे बहुत सारे दर्शकों ने सवाल मुझे भेजे दे कि आखिर अब निता जी को तलाशो उनकी स्तीती क्या है सबसे पहले तो सर आपका बहुत-बहुत स्वाल है हमेशा की तरह मैं दैसे मुझता हूँ ग्रविंदर जी आप इस लैक समझ देओ मैं आप दा बहुत-बहुत तनवाद करना कि आपका चैनल आड़ बढ़ दिया बलंदिया नशू है मैं बड़ा शुक्र गजार हूं हमेशा आप मेरे लिए इतने इची विश्ट करते हैं खुश है आप ठीठा के बिल्लकुल बिल्लकुल मगर बीजेपी ने अपने टिक्टों का मतलब बढ़ारा कर दिया है सबको टिक्टे मिल गई है बीजेपी ने आपको निचोना सर देखो हाइक मांदा फैंसला है उन्हों हाइक मांदे फैंसले न सानु सारे नों मनना चाहिए दा मगर ऐसा क्या गुना किया कि हम लुट गई क्या गुना था रकेश उर्मा का के बीजेपी क्यूने समझ पाई उनको की टिकट किसको दिया जाए मेरी सोच है इस अलके दबकास होें और इन्सान इतना पड़ा होई आपको नहीं लगता हर्याना के सेम मनोलाल खट्र ने ग्रह मंत्री खो दिया अपना जर्विंदर जी इन सांधी अंदर ली वैल पावर मजबूत होनी चाहिए हरे एक बच्चे नो अपने आवनों ग्रह मंत्री समझना चाहिए हरे आने दा सियम समझना चाहिए और देश दा प्रदान मंत्री समझना चाहिए क्योंकि उस इन सांधी सोच सची ते सुची और लेकि जानली होनी चाहिए दिए शर्मा जी जब टिक्टों का मतलब ऐलान हो रहा था टिक्ट ऐलान साधे चार बजे प्रेस कॉंफेंस हुई जो ठीक आधा घंडे पहले आपके मन में क्या चल रहा था आप आश्वास थे कि नामना उस्तौ आपका हो नहीं दिल से बताना क्य कोई कार्ण ऐसा हो गया होएगा जिस कार्ण नामनी आया बंदेनों कदेवी हांसला नहीं शड़ना चाहिए दा बंदेनों निश्चा और लक्षे रखना चाहिए ये कालपुर्ख वैगरू पर मातमा कोई दूर नहीं है ये हाजर नाजर है ये चाट समय दा है निसान दी पावनानों और मालक जो अगे करेगा बहुत वधिय करेगा अगर आपको लगता शर्मा जी बीजेपी ने क्यों भूल कर दे बीजेपी को कहां समझनी आया कि जो इंसान ये कह रहे है कि मैं चंडिगड़ वाली को बना दूँगा बावी अमेले पका वो कह रहे थे कि ग्रे अगर आपको तो टिकटी नहीं मिला सर कैसे चंडिगड़ बनेगा वो तो पावर आप में थी बनाने की कली एक एमेले देनालनी पावर हुंदी हलके देविच और आप दी सोच अगे लेकी जाना ली हुनी चाहिए और में पूर्ण विश्वाश है ये हलका जरूर अगर बनाने की है तो क्यों टिक्ट के पीछे पड़े थे आप लोग मतलब टिक्ट के जरूरती नहीं सर वो तो आप भी कर सकते हैं आज ही कर सकते हैं मैंनों तो पंदरा साड हो गई जब आपने बीजेपी को जवाइन किया था तो आपने याद होगा तेजर रहना से बाचीत की थे आपने कहा था कि सुभास ब्राला जी ने बहुत अच्छे से आपको आशिरवात दिया है और मुझे भी पता जला था कि मोदी साब की माता जी से भी वरताला आप करके आए थी उन्होंने अशिरवात भी दिया था आशिरवात की कमी तो कहीं नहीं थी कमी तो टिकेट ना देने में रहेगी सर लगता आपको पर परमातमा जरूर मेरी ये सोच नो पूर्या करेगा आपको लगता है जिस भी निता को आप टिकेट मेला आ देते हैं चोटाला को आप समर्थन करेंगे उनका पूरा खुले दिल से समर्थन करेंगे या भी सोचेंगे कुछ मैं दोनों अडवांच रात ही मेरे पास देते हैं चोटाला जियायसी मैं उन्हों अडवांच बदाई देती हैं गिया और मैं ये भी नाल अख्या है किसा हलके नाल जो पहला रायनिती हुई और नहीं होनी चाहिए दी इनसान इतनों अग्ये लेके जाना है और वकास दी रायनिती गरनी है मगर आप लोग कहते थे कि ये थोड़ी बनता है कि चोटाला परिवार के लोगों को इता हुदेविलाल के लोगों को टिक्ट मिलता रहे आपने का था कि माईनल्डी में था मेरा पहले वहां पर दम गुटता था लेकिन अब भी तो फिर भी टिक्ट तो उसी परिवार को मिल गया सर कैसे सपने पोरे हों ये गल मैंनी आखी कि टिक्ट है चटला परवार नो मिली मेरी सोचे कि उस इनसान नो टिक्ट केस नो मिली है उस टिक्ट दा उस पावर दा सत पजोग करे ना कि दुरूप जोग करे आज भी आपने पार्टी का गमचा उतारा नहीं है आपके गले में आपकी सीने से लगा हुआ है नहीं लगाया सीने से तो खटर सावने नहीं आपको लगाया क्या लगता है आप भगावत होगी या शर्मा जी बीजेपी में टिके रहेंगे गुर्विंदर जी मैं आपनों प्यार करना मैं बीजेपी पार्टी नों प्यार करना मैं इनसान प्यार करना इनसान अगों मैं नों प्यार करे ना करे मैं नों इन देना कोई मतलब नहीं है मतलब आप बीजेपी में रहेंगे बिल्लकुल या सोचना भी बाकी है बिल्लकुल अभी कोई मेटिंग तो बलाएंगे आपके इतने सारे चाहने वाले लोग हैं आप उनसे मिलेंगे कोई कारे करता अभी मगर आपको नहीं लगता कि आपके चाहने वाले अगर आपको ये कहें कि नहीं शर्मा जी आपको लड़ना होगा चुनाब क्या करेंगे आप फिर इसको आगे इस कालपुर खवय गुरु पर मातमा दी मर जी मैं की कर साकता नहीं चाहतो वो रहें आपके समर्था का चाहन के तपर हो जाएगा उनकी इच्छा पूर्न हो जाएगी तो यह फैंसला कब तक लेने के उमीद आप तो लग कब तक यह खुश कबरी सुनाएंगे आपके मेरे सुत्तर यह कह रहे है कि आपके पास बहुत फोन आ रहे हैं लोग कह रहे हैं कि नहीं जी आप बैठने का सवाल नहीं होता ठीक है आपको लगता है कि अब बैठ जाना चाहिए शर्मा जी को खड़े हो जाना चाहिए साथ चल लेना चाहिए और फरक बैठने उठने और चलने का और साथ लगने का है कि दिखो कि सबसे बड़ी है पार्टी ऐस तो बाद है सब तो बड़ी है तो इनसानीत cant 투 सुना अनुटतर कहे रहे हैं आपको किसी पार्टी का उफ़र आया जोड़ी कि Weival को काफी पार्टी के उफ़र आ चुके है दृव्वं के मैं पार्ट फै अगर आप सविकार करते हैं एक्सेप्ट करते हैं तो वो मेरे साथी दसन गया है कि जड़े मेरे नला लखा आदमी जुड़े हो यह नहीं तो मतलब आपको दुखनी हुआ जब टिकट कट गया आपका पत्ता साफ हो गया बीजेपी ने समझाए नहीं आपको आपने मित्रों को छोड़ दिया सब को छोड़े दुखनी करना चाहिए दा आपदी सोच वदिया रखनी चाहिए दिया है मैं था खुशी लड़ू बंडे अरि दित्य चटला पांच साल पहले आई हो टिकट भी ले गए आपने अपने अपनों दित्य ही समझ जाए तो सारा संसार ही आवदा है विख़ जाए शरीर भी आवदा है जो अच्छा आदमी करे मित्य नाओ Tschandani होना जेड़े इनसान ही तो लगगे राके और हरे आने दा और पूरे देश दा वकास करूंगे मौना देना रहा सर एक सवाल बनता है सबसे पहले आपको जहाज में बैठने का मौका मिला था जहाज वालों ने आपको बलाए भी था मलाल नहीं होता जहाज अच्छा था बैठ जाते तो नहीं अपार हो जाती मैं कमल के फूल में टक गए सर कमल कोई और तोड़ ले गया मेरी चाबी भी है किसमत का ताड़ा खोलने वाली कुछ भी है तो सब मेरी सोच है इनसान ही तो को अगे लेके जाने की मतलब सबकुछ इनसान के बित्तर ही है चाबी भी आपके हाथ में है मोके की चाबी तो हाथ में चस्मा भी चड़ा सकते हो आप हैं और कमल का फूल को दाएंबाहे रहता ही है तो फिर कहा चाबी चले यह कहा गूम रहे हो सब मतलब कोई तो पहन लोगे का दा देखो मैं कौन है विक होना फोन हायारा जा फोन हाया अधीडी आचुके हैं लगपग मेरी सोच है कि अधित्य जीदी जच के जो मेरी अंदर दी सपोर्ट है क्योंकर उत्ते सेंटर देविच पर सरकार बीजेपीदी है सटेट देविच वी लगपग तय है पर मेरी सोच है कि जो इत्होंदावी MLA बने तो बीजेपी दा बने जिन्दे नाड इस हाल के दा वकास हो सकते हैं मगर शर्मा जी अगर आप से मैं विविश्यवानी पूछना करवाना चाहूं मैं बहुत टिका कार पड़े था आप जी क्या लगता है डवाली में अधित्य को टिकेट देकर बीजेपी ने भूल कर दी है या बीजेपी को गोल्डन चांस मिल गया है क्या लगता आप आप कहा रहे हरे हारे हैा कर साच दसाना देजी इस गल्टिया हों डेजी प्रमातमा भी किर्पण जी मेरे साथ जीन में मुझभूर कारता लेक्शन लड़न वासते तो जीत तो फिर वी रिकेश शर्मे दी होगी अच्छा मतलब पिर कमल नहीं खिलने वाला पिर कमल खिलेगा क्योंकि मैं तहां सपोर्ट किस दी करनी है गी है वकास दी करनी है गी है मैंनू पाटी नल कोई मतलब नहीं है गा मैं पहले वी कहा चुक्यांगा मैंनू सिर्फ ते सिर्फ एक इनसान इते वकास मतलब है मतलब शर्मा जी जो मैं समझ रहा हूं चुनाव तो आप लड़ेंगे नहीं अड़ते जित बगवान की इच्छा है ना आदे करे करावे आपे आप मान सके कशनाही हाथ सही सियानफा लख हो एक नचले नाल सोचे सोच ना होवी है जे सोची लखवार आपको लगता है कि जहाज में आप बैठे नहीं कमल का फूल आपको तोड़ने ने दिया किसी ने कोई और तोड़ ले गया मैं तोड़ना थी मैं तो खलावना सी कम से कम 50,000 वोटों सी लीड लेके इसको कमल के फूल को इतनी लीड नहीं आने वागा है तो और के शर्मे को जो साथियां ने पूरा अश्वाशन दे दिया तो कम से कब 15 से लेके 20,000 के उपर की जीत करेगा रके शर्मा आज भी के शर्मे को गुर्णानक साव की किरपा से पूर्न कड़ फिडेंस है तो फिर सब साफ ही कह देना चाहिए आपको कि आप चुनहाब लड़ेंगे अब तक तो आपको ताम जाम बंद लेना चाहिए तासर तो खोजी का इंतजार पर जदो मेरे पास साथी आप जैसे साथी और है यारां चाहिए साथी आणके मिल रहने ते मेरे घर पे कोई आ रहे है तो मैं घर शोड़के जाओं कोश अच्छा नहीं है अच्छा नहीं तो आपके मैमान उनको अटेंड करना जरूरी था बिलकोल बिलकोल अच्छा शर्मा जी क्या लगता है ऐसी घड़ी आपके उपर आन खड़ी हुई है अब शर्मा जी घड़ी देखे मिन्ट गिने सेक्ड़ों का इंतजार करे या आने वाले पल का इंतजार करे कैसी स्तीती बन गई है देखा था कभी ऐसा मैं तो सोचा है यह है कि इस इनसान इतने पड़े वास्ते कम करना है गा मेरे वास्ते मैंनों एमेले बना चाए ग्रै मंतरी बना चाए हरे आने दा सीयम बना जा देश दा प्रदान मंतरी बना पर मेरी एक सोच ही रहेगी पहले तो लेके लाश्ट तक सिर्फ इनसान इदा पड़ा और हलके दवकास, पूरे देश दवकास. पड़ा और हलके देश अजादर हो गया, अजबी ओन नस्थे साथियों देसे देश देश देश्यत नहीं है, उनके कोई मैडिकल ववस्ता नहीं है, उनके बच्चे उनके पड़ाई दी कोई ववफ़ता नहीं है, जो BPL काड़ है, ग्राउंड लेवल ते हों तक टांक बिरूरत है उनके पास सोची जाँ पहुंच दिया नहीं है आपको नहीं लगता शर्मा जी की बीजीपी वालों ने आपका पत्ता कटवाने में कसर नहीं छोड़ी बीजीपी की नेता कहते खुश नहीं दड़ वाले वाले कहते हम तो पहले ही मतलब लड़ाई लड़ रहे है टिक लेने के लिए एक और खड़ा हो गया आके कहतें कहतें ना हमें मिले ना उसको मिले किसी को दे दो उनकी सोच होगी मेरी ऐसी सोच नहीं है मेरी सोच है कि सिर्फ तो सिर्फ हड़के दावकास मेरे को देखो वाज साड़े देश दे परदान मंत्री नरिंदर मोधी जी ने गुजरात रूं किन ना अगले लेके गए जो मह कहने हैं कि गुजरात दे वे Hah कपड़े मिला लगी याने, साथे लाके देवेच एनी नर्मेदी खेती हुन्दी है, क्यों नी अथे क्यों नी लाके सकती है? साथे हुन तक जिनने निता ने, इसा हलके कनी, सोचे ही नी थी, कि जिन दे ननाल इस हलके दी, नौजवान पीडी नू मजबूरी दे विच नशे दे टेर दे उत्यान के बैठना के आ है जे इन नौजवान दे पास रोजगार होएगा तो जटो सारा दे नसी चवी कंटियां चो इकी तो बाई कंटे में तो करने सान। दो तिन कंटेंदी रेस्ट मेल दी जटो मेरे सात्य मेरे रोजगार मिले होंदा हो निसी साकता के नशेदे टेरते जान। इस लाके नल बहुत वड़ा खिलवाड होया मेरी आत्मा जो भीयान नी कर सकती के इस लाके नुक्य में बचाया जाएगा मेरी इकको तेक सोच है कोई साथी बने चै दित्याज मैना एमेले बन पर इको वीडियो वैरल होई हैं उन्हें प्रामादियां उस वीडियो तो बचके हो इस हलके नुँ अगे लेके जान वास्ते कम करना। आपकुल लगता जो वो ओडियो वार हुआ था वाइरल हुए थे उसका नुक्सान कोई होगा अधित्या की लिए बाते सुनी है उसके जो लेंगुज जूज कीती गई है वो अच्छी नहीं है तो सब उपर तक पांच भी चुकी है बिलकुल बिलकुल मैं तो उसकी निंद और पोर्ट आई है और नमी है बाकी जित्या जिन प्राणी लगती तो हो सकती प्राणे में शब्द सल वैसे जूज नहीं करने चाहिए थे शब्द तो कम से कम जो विवारिक तोर पर जो शब्द अच्छे होने चाहिए अब आपका दिल क्या कह रहा है शर्मान दिल तो यह मैंनी कह रहा है किसाल केदा वकास हो जो मेरी सोच है गुर्णारक साथी किरपनाल डबली हलका चल्डी गड़ बने लेकिन सार टिकेट में चैकर घुषने नहीं देते बिना टिकेट तो बस में अब यह बस आपकी विकास रूपी बस है अब चैकर उसके अंदर खड़ा है टिकेट आपके पास नहीं है क्या करें शर्माजी सोच तो है जैसे अंदर जंगल को अग लागी तो सारे जिन्ने जीव जन्तू सी वाग बजान वास्ते चले तो हाथी हस्या हाथी जदो हस्या वो कहीं दा कि जुड़ी नू कहीं दा कि तेरी कि यह चुंज दे नाल कि यह अग बुझ जाएगी वहां दी बुझ जेत चैना पर अग बजाण वाले यह दे विच मेरा नाम ता जरूर हो जाएगा वकास करना ले दे विच मेरा नाम ता जरूर ते आसदे पन्नयाच लिखा जाएगा आप सब नू पता है कि एक एमसी वार नंबर 17 दी है प्रती हों द दे नाते आप सब नू पता है कि जड़ी मेरी 75 रुपीया पे आउंदी है उस दावी सलाई सेंटर खोल रख्या है लखार पेंदे लेटां आप सब नू पता है तिन साल सानों एमसी बनेन होगी सरकार कोड़ों असी एक वी एलीडी लैट नहीं लवा सकी लखार पिया दिय किर्ट विच्चों लखार पेंदे लेटां विजेव देविच्चों डब वाली शेयर देविच्च में लवा चुकिए तो बीजेपी ने धोका की है सर आपके साथ बड़ा दोका की आपको लगता है दोका दिया आपको छीट किया गया है देखो उनकी सोच है ना मैं किसी क कारन मैं करी सी जो साथे देश देग्रे मंत्री अमित्शा जी और जेस तरीके नाल देश देप्रदान मंत्री नरिंदर मोधी जी बढ़ ही वदी आत्रीके नल कम कर रहे है जिवेत तारा तिनसो सब्तर पैंती यह टाई जा साथे हरे आना देशी है मनुवर लाल जीने किन् के जौप देन देविच्च बहुत वड़ी पूमकार नबाई एक इमांदर इदा प्रिष्चे दिया वहनुन सुलूट करते हो एक बीजेपी पाल्टी जोएन की तिया मैं होनी बीजेपी जहां पर मेरे साथी जे मेनु लेक्शन लड़ाओन गे जिस दीवी सरकार बनेंग में एक इनसान दी वकासती कर मतलब है अपको लगत है अगर इंडियान नेशनल लोगदल आप जोएं कर लेते हैं। कौन काटने वाला था टिम टाप की सर कहते हैं आपके बड़ी अच्छी मितरता थी उनके साथ आइनल्ड के साथ हो बड़े करीबी लोग थे फिर क्यों पंगा लिया आज वी आप अपनी बस में से खड़े होके बेगानों की बस में बैठे के अगलों ने उतार दिया आज वी कॉंघ्रस वाले साथ ही मेरे सिर्दे ताज है नथा ताज है बीजेपी ले मैरे सिर्दे ताज है मैं तो सारी इंसान इतन पड़ा है। मैं तो सब तो वड़ा दुख पहुंच जया। मैं तो वड़ा दुख पहुंच जया। मैं तो वड़ा दुख पहुंच जया। मैं तो मेरा उस दिन तो दिल टुट गया सी कि जे कर शाड़े असी यो का मकार साकते हां। मैं तो दूसरे पाल दा पता नहीं हुंदा है। मैं तो दूसरे तो मैं तो वड़ा नहीं हुंच जया। आप पे कंडा, तोलत राजू, आप पे तोलन हारा, आप देखे, आप पे भूजे, आप पे है बन जा रहा है। जी जागरण पर, संध्या टीवी पे, संस्कार टीवी पर, लाइव रहते हैं सर सारा दिनुदू आप पे पे यहांने के शर्मा, चवी कंडे हैं सर्वी इक्की तो बाइव कंडे में तो करके जी दासर पे इनकम है ते नौर पे यहूं, सेवा चीही लवधा है, एक पैनल आवदा कार्ति पर वार ची लवधा है, सच है। इंदे कोई दो रहे नहीं है। चलो ठीक है सर आप ने पत्ते तो नहीं खोले मतलब आपने कोई खुलासा नहीं किया आप क्या करोगे मतलब आप अभी तक कुछ भी सोच नहीं पाएं सर आप ये भी नहीं मान रहें कि आप बीजेपे में रहेंगे आप ये भी नहीं कह रहें कि आप नई पार्टी बना लें दम दा की फरोसा बंदे दम आवे थे आवे ना आवे बहुत बहुत शुक्रिया यह थे मेरे साथ मंडी डवाली से भाई राके शर्मा भावी MLA सर भावी MLA तो लग रहेगा अभी तक नाम क्या है बिलकुल जी बिलकुल मैं था कहीं न सीय महरे आने दा देश्दा परदानमंत्री साड़ी सोच वनी चाहिए दिया जी सोच नहीं वड़ी सोच दा वड़ा ही जादू है यह कर साड़े देश्दे परदानमंत्री एक चाब सकता है कि भी मालक ले सकता है थोड़े डीवदी या सेवालै रहे है तो इस ताकत देहाँ चाहिए इनसां देवस कुछ भी नहीं है इनसांता इस ताकत नो ओधो मनदा है जदो फास जानदा है आदे दुख में सिमरन सब करे सुक में करे न कोई सुक में सिमरन करे फिर दुख काई को होई तो बिल्कुल ये हमारे साथ भाई राकेई शर्मा थे जिनसे मैंने खुल कर तमाम वो सवालों के जवाब लिए हैं जो आप जानना चाहते थे मगर अभी तक शर्मा जी फूदी फासा है कि वो क्या करें आभी तक वो लोगों से खीड़ बेक ले रहे हैं और दो दिन बाद बताएगा तो शर्मा जी का कुछ भी नहीं होने वाला है अगर उन्हें करना होगा तो आज और कल में ही कुछ करना होगा खेर ये मैं शर्मा जी पे छोड़ देता हूँ क्योंकि सब का अधिकार है आप अपनी मर्जी से जो मर्जी कर सकते हैं बहराल मेरे कैमरा परसन ही इमराज बेट के साथ मंडी डवाली से गुर्विंदर पनू